अभी हम छपरा लोकसभा क्षेत्र में मौजूद हैं और छपरा जो लोकसभा क्षेत्र है ये कभी एक समय में आरजेडी का गढ़ हुआ करता था, लेकिन अब यहाँ पे बीजेपी की सरकार है। लोगों से बातें करेंगे कि क्या इस बार फिर से जो है कि छपरा से बीजेपी की सरकार बनेगी या किसी और को मौका दिया जाएगा। हमारे साथ नेताजी हैं। नेताजी, क्या हालचाल है आपके गांव सवार का?
बहुत बढ़िया है।
लेकिन ये देर है गांव जवार में कुछ विकास नहीं हुआ है, एकदम ऐसा लग रहा है कि बाढ़ उड़ आएगा तो दह जाएगा।
सबसे पहले तो आप Bharat Ek Nayi Soch आप मीडिया से आए हैं और कहाँ गोरखपुर से आए हैं, इसके लिए मैं पूरे ग्रामवासी के तरफ से मैं हार्दिक धन्यवाद देना चाहता हूँ।
जी हाँ।
इतना सुदूर इलाके में आप आए, इसके लिए बहुत बहुत आभार है आपका।
यहाँ पे कुछ काम हम किए हैं कि नहीं मोदी जी, उनके नेता, उनके सांसद कुछ काम किए हैं कि नहीं?
देखिए, यह यह जो लाइन है, यह जो हम लोग का इलेक्ट्रिया जल रहा है, हमारे संसद महोदय का ही then है। दो हज़ार दो हज़ार नौ में ही हम लोग उनको इसके लिए प्रेरित किए थे, जो नौ लाख रुपया अपने कोर्स से उस समय उस समय
अच्छा,
यहाँ होने वाला नहीं था।
उस समय वह यहाँ से जीते नहीं थे, वो सांसद के रूप में जो है चुने गए थे, यहाँ से सांसद बनाया गया था, नहीं सांसद बनाया गया था, राज्यसभा सांसद बनाया गया था।
प्रत्याशी थे। अच्छा अच्छा, राज्यसभा
वो अपने राज्यसभा कोर्स से यह नौ लाख रुपया देने का उन्होंने काम किया था जी, बिजली के लिए, जो यहाँ से तीन किलोमीटर जैसे खुशहालपुर यहाँ से है, खुशहालपुर से मठककरा के लिए स्पेशल नौ लाख रुपया वो देकर और यहाँ बिजली के जो है आपूर्ति का काम उन्होंने किया था।
बिजली के लिए, बिना किसी पद पे होते हुए राज्यसभा थे तब।
जी, राज्यसभा संसद होते हुए अपने ऐच्छिक कोर्स से उन्होंने नौ लाख रुपया देने का काम किया, जो इस गांव में बिजली का लोग समझिए कि सपना पूरा हुआ।
अच्छा, मोदी जी के कामों से आप खुश हैं कि नहीं?
बहुत खुश है।
तो फिर मोदी जी पर काहे आरोप लग रहा है कि मोदी जी सब चीज का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं, ईडी का, सीबीआई का, केवल विपक्षी पे ही काहे छापा पड़ता है?
आज देखिए, विपक्ष का काम है आरोप लगाना, और विपक्ष चोर है तो कहाँ जाएगा?
हाँ,
विपक्ष क्या ना जाएगा। आप बीजेपी में चोर है तो आप बताइए, आप धरना कीजिए, आप, आप, आप सरकार के खिलाफ में धरना कीजिए कि उसको जांच क्यों नहीं होता है, देखिए उसका जांच होगा।
क्या बीजेपी में चोर लोग नहीं है?
ऐसा बात थोड़े है। या
मतलब चोर को पकड़ने के लिए धरना करना पड़ेगा।
नहीं नहीं, मेरे यहाँ चोर होगा होगा तब ना, बीजेपी में कहाँ है चोर बताइए, उसकी भी जांच होगी। ऐसा बात थोड़े है कि हम हम अपने पक्ष वाले को नहीं हम करेंगे और विपक्षी को खाली करेंगे। मेरे लिए तो पूरा देश बराबर है। एक सौ ये जो एक ये जो हम हम लोग का एक सौ चालीस करोड़ देश में जो हम लोग का आबादी है, ये जो जनता है, हम सभी सभी लोग मेरे लिए बराबर है।
140 करोड़ आबादी है।
और इसमें जो बेईमान है, जो चोर है, जो घोटालाबाज है, उसका दुर्दशा हो रहा है। आज देखिए कितने लोग मुख्यमंत्री लोग जेल में है।
बिल्कुल आपकी बात है सही। एक और अंकल जी, अंकल जी, मोदी जी के कामों से खुश हैं आप?
जी जी बिल्कुल खुश है।
कहते हैं
क्या किया मोदी जी, कुछ किया आप लोग के लिए?
मोदी जी किया नहीं, रोड बनवा दिए, बिजली दे दिए हम लोग को ये दहतर इलाका में।
दूसरे जगह पेंशन आठ सौ एक हजार मिलता है, आप लोगों को तो चार सौ मिलता है।
जी चार सौ मिलता है।
तो उस पर मोदी जी कुछ काम नहीं किए?
जी नहीं, इस पर काम नहीं किए हैं, लेकिन
वो खुश है, मोदी जी को ही वोट देना।
सही खुश है मोदी जी से। हाँ, उन्हीं को देना, मोदी जी के देना।
हम लोग को राशन फ्री मिल रहा है, बाल बच्चा को पढ़ाई में हम लोग को पैसा मिल रहा है, और साइकिल मिल रहा है, कपड़ा मिल रहा है,
आसमान कार्ड भी मिला
सब मिल रहा है, इसीलिए वोट देना है।
हाँ देना है।
अच्छा, दूसरी सरकार होती, कांग्रेस की होती, चाहे लालू की होती, तो ये सब नहीं मिलता।
नहीं नहीं नहीं, कोई ख्वाब में नहीं। हम लोग तो हो गए कुछ दिन का, ख्वाब में नहीं सब मिला।
आपदा में मर जाता है तो उसमें भी चार साढ़े चार लाख की पाँच लाख रुपए मिलता है, मुआवजा मिलता है।
मुआवजा मिलता है, अच्छा, दूसरी सरकार आती तो पैसा सब घोटाला हो जाता,
नहीं नहीं मिलता,
सब घोटाला हो जाता है।
अच्छा, बीजेपी पे ये भी आरोप लगता है कि चार सौ पार का जो वादा है कुछ गड़बड़ी है ईवीएम में।
तो इसमें इसमें देखिए, प्रत्याशी वोट से ही जीतता है, ईवीएम से नहीं जीतता है।
हाँ।
ईवीएम से जितना होता तो इतना प्रत्याशी लोग क्षेत्र में मेहनत नहीं करते। क्षेत्र में जितना घूम रहा है, जितना दौरा हो रहा है, जितना काम हो रहा है, जितना विकास हो रहा है, ये सब करने की क्या आवश्यकता था? सिर्फ ईवीएम से जीत जाना था।
चुनाव कराने की कोई जरूरत नहीं।
चुनाव कराने की कोई जरूरत जरूरत ही नहीं है।
अच्छा, जहाँ पे कांग्रेस जीती है वहाँ पे गड़बड़ नहीं होता है, और जहाँ पे बीजेपी जीती है कहाँ आरोप लगता है?
अब यहाँ आप आप ही ना सोचिए कि कैसे कैसे लोग
कर्नाटक में कांग्रेस जीती, तेलंगाना में जीती तो वहाँ पे गड़बड़ नहीं।
नहीं, वहाँ गड़बड़, वहाँ ईवीएम सही है, वहाँ ईवीएम सही है।
प्रदेश में राजस्थान में जीत गए तो
जहाँ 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 एनडीए का साथी जीतता है वहाँ लोग गड़बड़ी कहते हैं कि नहीं इनका सरकार है, ईवीएम में छेड़छाड़ करते हैं और ईवीएम से जो है अपना वोट बना लेते हैं और ये जीतते हैं। लेकिन मोदी जी का जो विकास है, अब बिहार में जो माननीय नीतीश कुमार जी ने जो लकीर खींच दिया है, दो हज़ार पाँच के पहले बिहार में क्या था?
कुछ नहीं।
कुछ था?
लालू की सरकार थी।
लालू जी के सरकार में सिर्फ लूट खसोट, अपहरण, डकैती, बलात्कार, यही सब था। बारह बजे दिन में इस चौर में आप देख, आप कैमरामैन से आप कहिए कि पूरा इलाका चौर का है, इधर से बारह बजे दिन में कोई गुजरता नहीं था। आज बारह बजे रात में बहन बहन बेटी भी सड़क से गुजर रही है। यह बहुत बड़ी उपलब्धि है। जहाँ तक देखिए रोड, बिजली, सड़क, स्वास्थ्य जितने भी आप दिखाई देगा यहाँ नीतीश कुमार का then है। माननीय नीतीश कुमार जी दो हज़ार पाँच में एनडीए का सरकार यहाँ बना, जिसमें बीजेपी और जो है नीतीश कुमार जी का सरकार बना, उस समय से परिवर्तन ही परिवर्तन है।
लेकिन नीतीश कुमार जी को क्या खटक जाता है कि पार्टी बदलते रहते हैं?
देखिए, ये सब समय के अनुसार होता रहता है, ऐसा बात नहीं है, समय के अनुसार होता रहता है।
अच्छा, रोजगार कौन दिया, तेजस्वी दिए कि मोदी जी, नीतीश कुमार जी?
सरकार
तेजस्वी कह रहे हैं कि हम रोजगार दिए और नीतीश
एक काका, काका में एक भी नहीं, एक वो खर के नहीं।
लालू प्रसाद एगो खर के काम
ना ना, हम
दूसरा कुछ है ना।
नहीं किए हैं,
देखिए आपका कहना क्रेडिट लेने की होड़ है,
जैसे तेजस्वी यादव कह रहे हैं कि हम रोजगार दें। हाँ हाँ,
ना ना एको नहीं किए हैं।
आपने कहा कि क्रेडिट लेने की होड़ किस होड़ है, तो हम कह रहे हैं कि माननीय नीतीश कुमार जी मुख्यमंत्री हैं कि माननीय
सरकार तो नीतीश कुमार की ना है,
सरकार तो नीतीश कुमार का था, तेजस्वी तो मुख्यमंत्री नहीं थे, वो तो उप मुख्यमंत्री थे। उप मुख्यमंत्री मतलब चुप मुख्यमंत्री। तो मुख्यमंत्री हमारे माननीय नीतीश कुमार जी थे, उनके कलम से न हुआ है।
तो तेजस्वी जी काहे क्रेडिट ले रहे हैं?
क्रेडिट ले रहे हैं। अब देखिए, अब अपने आप से कुछ कह देना, कुछ क्रेडिट लेना वो अलग बात है। जनता सब जान रहा है, जिसको नौकरी मिला उससे न जाके पूछे कि कौन नौकरी दिया है। पूरे भारत के लोगों को नौकरी मिला है यहाँ, किस राज्य से नौकरी नहीं मिला यहाँ।
अच्छा, लालू यादव क्या सच में चारा चोर आपको लगते हैं? क्योंकि जो आरोप लगा, जो जेल गए, और आज भी वो कहते हैं कि हम गलती नहीं किए हैं।
अच्छा चारा, अच्छा अब बताइए, अब अब बताइए कि
अपने मुख्यमंत्री बना, औरत के भी मुख्यमंत्री बना दिया, और कोई और कोई पटना में मुख्यमंत्री बनने के लायक नहीं था, अपने बन भी गया, मेहरारू को भी बना दिया। ये कौन राजनीतिक है रे बा?
अब बेटा को बनाने जाए,
अब बेटा को बनाने के लिए तैयार, खानदानी राज लेना चाहते हैं,
एको को यादव को वोट वोट न, सीट नहीं दे रहा है, विधायक नहीं बना रहे हैं।
नहीं बना रहे तो समझे वो यहाँ, लेकिन यहाँ तो कुछ नहीं किया। यहाँ लालू जी कुछ नहीं किया, खाली लूट मार काट। हम लोग को बेटी बहन रात में वो मोटर छीन लेता था, उन्हीं गाड़ी। आज शराब पी कर अच्छा नीतीश जी का राज्य में शराब एकदम राज में राज है। नीतीश जी का सरकार में राम राज्य हम लोग पर हाँ सही किए हैं।
अच्छा, शराब वराब बंद किया है नीतीश कुमार, सही किया है। और लोग कहते हैं आज भी शराब बिकता है।
अब बिकता है चुपा छोरी करके तो कितना कुछ छापा मारेगा।
हाँ,
देखिए, शराब बंद हुआ है लेकिन सक्सेसफुल नहीं हुआ नीतीश जी के सरकार में, थोड़ा सा नहीं, बिल्कुल अस्सी परसेंट फेल है।
थोड़ा सा फेल रह गया।
अभी चाहिए शराब यहाँ ला के दे देते हैं।
अच्छा, कानून जब बदला है तो आपको तो बेचना ही नहीं चाहिए, कोई भी हो, तो कहाँ आप बेचते हैं?
ठीक है, देखिए ये सब गैर कानून है, जो बेचता है शराब गैर कानून है, पीता भी है गैर कानून, लेकिन नीतीश जी को तो शराब चालू कर देना ही चाहिए, बिल्कुल अच्छी रहेगी।
ये समाज सुधारने के लिए बंद किया है ना।
ले समाज सुधार करने के लिए मतलब आपने किया लेकिन हुआ नहीं, बीस परसेंट सक्सेसफुल हुआ।
हम्म, तो मोदी जी के कार्य से खुश है कि नहीं?
बहुत खुश है मोदी जी।
लालू जी के कार्यों से?
लालू जी के राज का बात मत कीजिए। अब यही मेरे लालू जी के राज में मेरे छोटे लाल जी विधायक थे, बेटर थे, उसी के मतलब उन्हीं के अथी में थे, आरजेडी में ही थे, लेकिन वो थे ठीक। लेकिन ये को ठीक होने से क्या होगा, बल्कि बाकी जो निन्यानवे को गलत रहेगा। तो हमारे यहाँ लालू यादव से कोई भी खुश नहीं, भले बिहार का जो जनता चाटने खाने वाला जो है वो खुश ही रहेगा, चोरी चुगली करने वाला जो है दलाल है वो तो उससे खुश ही रहेगा। मोदी जी के सरकार में सारा चुंगलापन बंद हो जाएगा भाई मेरे, साफ सुथरा कार्य होगा या हो रहा है, सब लोग आनंद है।
अ, बोल रहे हैं कि मोदी जी के कार्यकलाप जो भी है सब अच्छा है, हैं। रह गया कि हमारे छोटे लाल विधायक जी हैं, अभी आरजेडी में चले गए हैं, तो हमारे ये जो मठककरा देख रहे हैं, अथी कैमरा घुमा के देख लीजिए, यहाँ कोई रोड रास्ता नहीं था, बे अथी नाव से आना जाना था हम लोग का, हाँ पूरा नाव से आना जाना था, समझे।
हाँ हाँ हाँ, मतलब सब बंजर टाइप का था एकदम पगडंडी,
लेकिन हाँ सड़क हुआ, सड़क हुआ तो नीतीश जी के देन है, नीतीश जी के साथ में छोटे लाल विधायक जी थे,
लेकिन आज सड़क है।
सरकार में थे।
सरकार में थे, तो फर्स्ट काम छोटे लाल जी काम गांव के लिए, सड़क के लिए किए, सड़क के लिए किए।
अच्छा, एक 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 सवाल का जवाब दे दीजिए। लालू यादव अपनी बेटी को जो है कि चुनाव लड़ा रहे हैं, जिनकी शादी सिंगापुर में हुई है, वो सिंगापुर रहती है, क्या वहाँ पे आकर के काम करेंगे अगर जीत भी जाती है तो?
ना ना
उना उना काम करेगा उना करेगा।
देखिए, सबसे पहले तो लालू जी जो टिकट दिए हैं रोहिणी आचार्य जी को, ये नहीं होना चाहिए था, इसलिए कि उनका भी स्वास्थ्य समझिए कि एक किडनी पर ही चल रहा है।
देहात के आदमी बोलिए
बिल्कुल
और यह लंबा विधान, लंबा जो है लोकसभा क्षेत्र है, इसमें तो और उनका स्वास्थ्य गड़बड़ा जाएगा। ये तो स्वस्थ लोगों के लिए ना चुनाव होना चाहिए। और वो एक अभी अभी कितना दिन हुआ है किडनी दे, दे रहे, छः महीना, छः महीना पूर्व,
ऊपर, हाँ
हाँ छः महीना से ऊपर हो गया।
छः महीना पहले अभी किडनी दी है वो। तो सबसे पहले तो यहाँ की उम्मीदवारी जो है दिए जो हैं यादव परिवार में ही दिए हैं, अपने परिवार में ही दिए हैं। क्या दूसरा यादव नहीं था, स्वस्थ यादव नहीं था? तो रोहिणी आचार्य जी को यहाँ तो लोग जानता भी नहीं है, और लालू जी के नाम से जान जाए वो अलग बात है।
वो सिंगापुर में रहती है,
सिंगापुर में उनका ससुराल है, सिंगापुर में रहती हैं।
समय समय पे आती है, तो काम पड़ेगा तो क्या करेंगे, आएंगी यहाँ?
कहाँ कहाँ से दर्शन हो, होगा ही नहीं, दर्शन दुर्लभ होगा, उनको कौन जानता है, यहाँ रहती है ये नहीं है, कहाँ से होगा। अब वहाँ पति बुला लेगा कि इधर आइए जी, तो क्या वो नहीं जाएंगे?
तो यहाँ आप बुलाइएगा काम के लिए तो आएंगी।
कभी नहीं। हमारा बात मानेंगे वो पति का अपना बात मानेंगे, वो अपना ससुराल वाले का बात मानेंगे।
सरपंच साहब आ रहे हैं।
देखिए थोड़ा सा दादाजी से और बात कर लीजिए। लालू यादव अपने बेटी को टिकट दिए हैं, सिंगापुर में रहती है, जीत जाएंगी तो यहाँ आएंगी कभी?
जी कभी नहीं, तो कभी नहीं आएंगे,
तो वैसे लोगों को वोट वोट देना है उचित नहीं है।
उचित नहीं है कुछ जी नहीं।
देखिए बात दरअसल ये थोड़ा सा गाड़ी पे ही बात कर लेंगे।
सरपंच साहब हैं।
अंकल जी सुनिए सुनिए सुनिए, एक तो बात
हम ना नहीं सब में
सरपंच है।
सुनिए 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 सुनिए,
हम आपको अभी हम कुछ नहीं, हम इस मैटर पर अभी कुछ नहीं कह पाएंगे, हमसे मत कहवाइए, गांव के लोग से लीजिए।
चलिए चलिए कोई बात। देखिए बात दरअसल ये है कि जो गांव के लोग हैं वो बीजेपी को कार्य से खुश है और जेडीयू का काफ़ी ज़्यादा समर्थन कर रहे हैं, क्योंकि जेडीयू जो है कि बीजेपी के साथ है, एनडीए गठबंधन में है और यहाँ से जो है कि बीजेपी के उम्मीदवार हैं राजीव प्रताप रूडी जी और उनके पक्ष में जो है कि रोहिणी आचार्य जो आरजेडी की यहाँ पे जो है कि सीट पर चुनाव लड़ रही हैं। बाकी आप लोग क्या सोचते हैं अपनी प्रतिक्रिया वीडियो कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, शेयर कीजिएगा। बहुत धन्यवाद।